ओमो नमाहिस्वे दोस्तों ब्रिशब राजसी वले जात्कों का इस चैनल पे स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ब्रिशब राजसी वले जात्कों के लिए साल 2023 में नवंबर का महिना किस प्रकार जाने वला है नवंबर का महिना क्या कुछ खास ब्रिशब राजसी वले जात्कों के जीवन में लेकर आया हुआ है इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वले हैं इस पूरे महिने की सम्यावधी में ग्रहों के माध्यम से नक्षत्रों के माध्यम से किन किन छत्रों में आपको साकरात्मक्ता मिल सकती है और कहां पर आपको साथधानी बना कर चलने के आप सकता रहने वली है ये जानकारी हम आपको देने वली हैं तो ये राशी फल ब्रिशब राशी वेले जातकों के लिए ही बनाय गया है और आपकी चंद राशी के उपर प्रभावी है और आधारित है तो आप इसे इसी आधार पर दिखे इस राशिफल के दावरान ब्रिसब राशी वेले जात्कों के जीवन से जुड़े हुए हर पहलू के बारे में हम आपको सटीक जानकारी देने बाले हैं जैसे आपका केरियर और व्यापारिक जीवन कैसा रहेगा? आर्थिक जीवन, पारिबारिक जीवन, प्रेम संबंद, स्वास्थ, एजुकेशन लाइफ और ब्रिसब राशी के जात्कों के लिए कुछ विशेश और धार्मे कुपाईयों के बारे में भी हम आपको जानकारी देने बाले हैं राशी फलको प्रारंब करें, उससे पहले हम आपको जानकारी दे रहे हैं, आपके राशी के उपर ग्रही स्थिती किस प्रकार की बनी हुई रहने वली है? पूरे नवंबर के महिने में आपके राशी के संपूर राशी को नियंतरित रखने वले ग्रह सुक्र देव आपके त्रिकोण भाव पंचम भाव से गोचर करने वली हैं आपके पंचम भाव पर केतु और सुक्र की उपस्तिती तीन नवंबर से बनने वली है राहुदेव आपके लाब भावपर और देव गुरूब रहस्पती आपके व्याई भावपर पूरे नवंबर के महिने में गोचर करने वले है इसमें राहुदेव भी वक्री है और देव गुरूब रहस्पती भी वक्री रहने वले है इस पूरे महीने स्वनिदेव आपके कर्म भाव यानि दसम भाव पर प्रभावी होकर गुचर करने वले है जिसमें 17 नवमबर को सूर्य का परिवर्तन होगा 16 नवंबर को मंगल का भी परिवर्तन होने वला है इस प्रकार की ग्रही स्थतियां ब्रिसव रासी वले जातकों बनी हुई रहने वली है इसमें मेजर ग्रहों का रासी परिवर्तन नहीं हो रहा है माइनर ग्रहों का परिवर्तन काफी ज़दा हो रहा है अब आईए हम आपको बताते हैं कि आपके लिए ये महीना किस प्रकार की संभावना निर्मित करने वला है सबसे पहले आपको जानकरी दे रहे हैं केरियर के लिहाज से नवंबर आपके लिए कैसा है देखें आपके राशी के दसम भाव यानि कर्म भाव के स्वामी सनी बनते हैं और सनी देव 4 नवंबर 2013 से आपके दसम भाव पर मारगी हो जाएंगे यानि वक्री चाल को छोड़ रहे हैं और आपके राशी के स्वामी सुक्रदेव काफी वहतर इस्थितियों में गुचर करने वले हैं सुव इस्थितियों में रहने वले हैं ब्रिसव राशी वहले जातकों के लिए कर्म चेत्र के मामले में नवंबर का महीना उपलब्धी, साकार अत्मक्ता और स्रेश्ट मुकाम आपको देने वहला है इसमें आपके केरियर की दिसाम में सफल दाई इस्थितियां आसानी से निर्मित होगी खुद का व्यापार कर रहे हैं, उसमें आपको सफलता मिलेगी आचानक यदि आप उपलब्धी चाहते हैं, आचानक आपके जीवन में प्रमोशन की संभावना बनेगी वहीं, शनी आपके कर्म अभाव के स्वामी होकर वक्री अवस्था में थे तो कहीं न कहीं व्यापार के मामले में भी आपको समस्याई हो रही थी व्यापारिक मामलों में नविनी करण और व्यापारिक उपलब्धी आपके जीवन में इस समय अंतराल में आपको आसानी से मिलने मली है आर्थिक जीवन के मामले में यदि आपको जनकरी देया जाए ब्रिशब रशी के जातकों आर्थिक जीवन आपका काफी मिला जुला रहने वला है नवंबर के महिने में आपके धन भाव के स्वामी बुध देव आपके छठवे भाव पर सूरे के साथ मंगल के साथ गोचर करने वले हैं आपके जीवन में भूमी भवन वाहन का भर पूर लाव आपको हुने वला है लेकिन आपके जीवन में एक और आमदनी में इजाफ़ा होगा वहीं आपके जीवन में खर्चों में वृद्धी भी बनी हुई रहने वली है मेथोन राजसे के बहुत सारे जातक वर्तमान समय में कर्जों की वज़ा से परिसान हैं कर्जों से निपटने की पूर्ण संभावना बंती हुई दिखाई दे रही है इसमें आपके जीवन में उत्साह आपके मन में काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वला है परिवार के द्रिष्टी कोंड से यह आपको जनकरी दे जाए परिवारिक जीवन ब्रिसाब राजसी वले जातकों का मिला जुला रहने वला है देखे आपके राजसी का दुती भाव के स्वामी बुध देव आपके छटवे भाव पर प्रभावी होकर गुचर करने वले हैं तो कहीं ने कहीं पारिवारिक जीवन में ब्रिसाब राजसी के जातकों को दबाव जरूर महसूस होगा और पारिवारिक जीवन से जुड़ी हुई जिम्मेदारी आपके उपर बढ़ी हुई रहने वली है आपके बार में भाव पर गुरू और ब्रहस्पती और राहू का चांडाल योग बना हुआ था इसकी वज़े से परिवार में खुशी सद्भाव और परिवार में सामर्जुस की कमी आपको हो रही थी तो तालमेल आपके परिवार में जरूर बढ़ेगा रिस्तों में आपकी एहमियत भी बढ़ेगी कुटुम्बी जनों का भर्पू सहयोग भी आपको नवंबर के महिने में देखने के लिए मिलने जा रहा है सुख्षा को लेकर जानकारी दिया जाए देखे पंचम भाव से सुख्षा के बारे में विचार करते हैं और पंचम भाव पर सुक्रदेव केतु के साथ प्रभावी होकर गुचर करने वले हैं विद्यार्थी जीवन में जुड़े हुए जातकों के लिए ये समय काफी स्रेष्ट रहने वला है आपके मन में उत्सा है, साकर अत्मक्ता और इस समयावधी में मनोवल में वृद्धी रहने वली है किसी प्रकार के परिख्षब रत्योगता की यदिया आप त्यारी कर रहे हैं उसमें अजि आप सफलता की संभावना को लेकर चल ले हैं नवंबर का महिना आसा जनक रहेगा और इसमें आपको विशेश उपलब्धी भी मिल सकती है, सफलता भी आपको देखने के लिए मिल सकती है प्रेम और वयवाहिक जिवन के द्रिष्टी कौन से यदि आपको जन करे दिया जै प्रेम संभन्द के मामले में समय आपके लिए मिला जुला रहने वला है प्रेम जीवन में जो भी जात तक जूड़ कर चल ले हैं उन्हें नवंबर में तीन नवंबर के पश्चात उत्सा काफी ज़्यादा दिखाई देने वला है आपके पंचम भाव पर गर मगरह, विच्छे दात मगरह, केतु देव की मौजूद्गी बनी हुई है इसकी वज़ा से भावना के वसी भूत होकर कड़वे सब्दों का प्रियोग आप अपने प्रेम संभन्द में या किसी गहरी प्रिंशिप में हैं वहाँ पर करने से आपको बचने की आपसकता रहने वली है तो ये समय आपके लिए काफी सांदार रहने वला है वयवाहिक जीवन के दृष्टी कोंड से यदि आपको जानकरी दिया जाए आपके रासी के वयवाहिक भाव के स्वामी मंगल माने जाते हैं और मंगल देव इस पूरे महिने की समया बधी में आपके रासी में काफी अच्छी स्थितियों में रहने वले हैं कहीं ने कहीं जो जातक वयवाहिक जीवन में चल रहे हैं सादे सुदा हैं उनके जीवन में सम्मान की विर्धी, वैवाहिक जीवन में खुश नुमा, पल बिताने में आप समर्थ रहेंगे, दामपत्य सुख बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। उनके जीवन में काफी ज्यादा बढ़ा हुआ रहने वला है। साकर अत्मक्ता बढ़ी हुई रहने वली है। तो यहाँ पर आपको यानि ब्रिसवराशिक जात्कों को सेहत के मामले में अलेट रहोकर चलने के आप सकता रहेगे। खान पान की आदत का आपको विशेज ध्यान रख कर चलना होगा। मन में साकर अत्मक्ता और उच्छा बनाकर जरूर चलें। तीवर रप्तार में यदि आप वहाँ चलाते हैं तो इस पर आपको सावधन रहना चाहिए। ट्रैफिक नियमों का आपको जरूर पालन करना चाहिए। और वहीं यदि आप टू विलर वहिकल चला रहे हैं हिलमेट का प्रयोग जरूर करें वहीं यदि आप फोर विलर वहिकल चला रहे हैं स्टीट विल्ट का प्रयोग भी आपको करने क्याब सकता रहने बली है। उसके साथ साथ इस सम्यावधी में यदि आपके लिए धार में कुपाईयों की जानकरी देया जाए ब्रिसवराशी के जात्कों को भगवान संकर और मापारवती की अरादना करना बेहतर रहने वला है ब्रिसवराशी के जात्कों को बेजुवान जानवरों के प्रती दया का भाव जरूर रखना चाहिए यथा उचित दाने चारे का प्रबंध आपको जरूर करते रहना चाहिए तो आपको जीवन में काफी सुबता मिलने वली है उमेद है जानकरी ब्रिसवराशी बेला जात्कों को बेहतर लगी साल 2013 के सभी महिने आपके जीवन में बेहतर स्थतियों का निर्माण करे को विराम देता हूँ ओम नमा शुवयद्व